हेलो फ्रेंड्स, Genius Institute में आप सभी लोगों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम Adobe Photoshop की मदद से जो Aadhaar card होता है उसको हम कैसे सही करते हैं, जो हम मोबाइल के द्वारा खींचते हैं और जब हम फ़ोटो कॉपी करवाने जाते हैं या उसका प्रिंट आउट निकलवाने जाते हैं तो उसका जो साइज़ होता है वो एग्जैक्ट साइज़ नहीं निकलता है। वो क्या होता है, वो ख़राब साइज़ होता है। वो हम फ़ोटो जब खींचते हैं तो वो कहीं ना कहीं से तिरछा हो जाता है। तो उसको हम Adobe Photoshop की मदद से कैसे सही करते हैं और एक क्लियर प्रिंट हम कैसे निकालते हैं, इस वीडियो में हम जानने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, देर न करते हुए चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको सबसे पहले Aadhaar card को स्कैन कर लेना है या फ़ोटो क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद अपने लैपटॉप या डेस्कटॉप में डाल लेना है। उसके बाद photoshop में डायरेक्ट ओपन कर लेना है। ओपन कर लेने के बाद फ्रेंड्स आपको क्या करना है, यहाँ पे सबसे पहले आपको एक नया पेज ले लेना है। मैं कंट्रोल एन दबाकर एक नया पेज ले लेता हूँ, यहाँ पे ए फोर साइज। उसके बाद आपको ओके कर देना है और इस पेज को आपको साइड में ले लेना है। साइड में ले जाने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे पहले जो आपका आधार का फ्रंट पेज होता है उस पर आपको यहाँ पे क्लिक करके इसको बड़ा कर लेना है। और इसको मैं क्या करता हूँ, कंट्रोल शिफ्ट के साथ एल दबा देता हूँ तो थोड़ा सा ऑटोमेटिक लेवल्स में आ जाता है। उसके बाद फ्रेंड्स हमें क्या करना है, अपने कीबोर्ड से कंट्रोल एल दबाना है और यहाँ पर एक ऑप्शन दिया रहता है, मैं जूम करके दिखा देता हूँ आपको। यहाँ पे एक ऑप्शन दिया रहता है, इस ऑप्शन पे क्या है, आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद फ्रेंड्स आधार पे कहीं भी आपको डार्क एरिया जो होता है वहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। तो इससे क्या होता है, जो डार्क वाला एरिया होता है वो ऑटोमेटिक वाइट में कन्वर्ट कर देता है। और फ्रेंड्स आपको क्या कर देना है, ओके कर देना है। तो मैं यहाँ पे ओके कर देता हूँ। इतना कर लेने के बाद आपको फ्रेंड्स क्या करना है, इसको एक साइज़ देना है जो आधार का साइज़ होता है। तो फ्रेंड्स सबसे पहले हमें इसको क्या करना है, यहाँ पे इसको क्लिक करके इसको पहले यहाँ पूरा एरिया हमें क्या कर लेना है, सेलेक्ट कर लेना है। मैं यहाँ से सेलेक्ट कर लेता हूँ, या फिर आप कंट्रोल ए करके भी सेलेक्ट कर सकते हैं। और यहाँ पे मूव टूल पे क्लिक करके यहाँ पे मैं दिखा देता हूँ आपको, यहाँ पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद क्या है, यहाँ पे देखो ये बॉक्स बनकर आ जाता है। अगर आपका बॉक्स नहीं आ रहा है तो यहाँ पे दोनों पे टिक लगा देना तो बॉक्स आ जाएगा। और इसको थोड़ा सा पतला कर लेना है। मैं यहाँ से इसको थोड़ा सा खींच के पतला कर लेता हूँ। उसके बाद फ्रेंड्स आपको क्या करना है, यहाँ पे दोबारा से कंट्रोल ए करना है और यहाँ पे देखिए पॉइंट आ जाते हैं। तो अब हमें आधार का ये पोर्शन जो है एक साइड में तिरछा सा है तो इसको मुझे सीधा करना है। तो सबसे पहले मैं क्या करूँगा, इस पॉइंट पर क्लिक करके कंट्रोल दबा के इसको राइट की तरफ ड्रैग करूँगा थोड़ा सा और इसको ऊपर की तरफ ड्रैग करूँगा। तो यहाँ पे देखिए आधार लगभग सीधा हो गया है। मैं इसको थोड़ा सा इधर उधर, आपको ध्यान देना है कि आप अपने कीबोर्ड से कंट्रोल की दबाए रखेंगे और कॉर्नर में कहीं भी खींचेंगे तो उस तरफ वो ऑटोमेटिक ड्रैग हो जाएगा। और उसके बाद आपको यहाँ पे टिक पर क्लिक कर देना है। यहाँ जो जूम पे मैं करके दिखा देता हूँ, यहाँ पे इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही आधार का एग्जैक्ट जो है वो फेस आपके सामने आ जाता है। उसके बाद फ्रेंड्स आपको क्या करना है, यहाँ पे डायरेक्ट कंट्रोल डी कर देना है और कंट्रोल ए कर देना है। उसके बाद यहाँ क्रॉप टूल से इस फोटो के साइज़ को क्या कर लेना है, जो आधार का साइज़ होता है उसको हमें यहाँ पे क्रॉप कर लेना है। तो मैं यहाँ पे साइज़ डाल देता हूँ जो आधार का साइज़ होता है। यहाँ पे मैं डाल देता हूँ थ्री पॉइंट फोर इंच और 2.3 इंच और यहाँ रेजुलेशन कर देता हूँ 300। ये मैं जूम करके आपको दिखा देता हूँ, यही आपको साइज़ क्या है डालना है। उसके बाद फ्रेंड्स आपको क्या करना है, यहाँ से क्रॉप कर लेना है, सिर्फ आधार को क्रॉप करना है। मैं यहाँ से आधार का साइज़ क्या कर लेता हूँ, क्रॉप कर लेता हूँ और थोड़ा सा ऊपर नीचे जो भी ड्रैग करना है वो आप आस, आसानी से कर सकते हैं। उसके बाद आपको एंटर की दबा देना है और इसको कंट्रोल माइनस से क्या कर लेना है, थोड़ा सा छोटा कर लेना है। अगर फ्रेंड्स आपको और ये डार्क लग रहा है तो आप यहाँ से इरेजर टूल ले सकते हैं। इरेजर टूल लेने के बाद आप यहाँ पर कीबोर्ड से इरेजर को बड़ा कर लेना है और इसको क्या कर लेना है, रिमूव कर देना है। अगर आप इससे रिमूव करना चाहें तो रिमूव कर सकते हैं, अगर नहीं इससे रिमूव करना है तो आप यहाँ पे जो आपका रेक्टेंगल टूल दिया रहता है, यहाँ पे देखिए यहाँ पर रेक्टेंगल मार्क्यू टूल दिया रहता है, एम दबाने से आ जाता है, तो इसको आप सेलेक्ट करके भी आप डायरेक्ट आसानी से इसको डिलीट कर सकते हैं, यानी कि आसानी से इसके पीछे का जो बैकग्राउंड होता है उसको आप रिमूव कर सकते हैं। मैं यहाँ से रिमूव कर देता हूँ। फ्रेंड्स इसको क्या है, बहुत ही बारीकी से आपको काम करना है ताकि आपका जो भी आधार है वो बिल्कुल आसानी से और बहुत अच्छे तरीके से आपका व्यू रेडी कर सके। यहाँ पे फ्रेंड्स हमें सारी चीज़ों का ध्यान देना है और यहाँ पे ये सब चीज़ें डार्क वाली जो है वो हटा देनी है। उसके बाद फ्रेंड्स आपको क्या करना है, यहाँ पे मैं और भी हटा देता हूँ। यहाँ पे ये सारी चीज़ें हटा देते हैं। हटा देने के बाद फ्रेंड्स क्या करना है आपको, यहाँ से ऊपर का डार्क मैं थोड़ा सा हटा देता हूँ। कंट्रोल ए करना है और कंट्रोल सी करना है आपको। इससे क्या होता है, ये कॉपी हो जाएगा और जो आपने नया पेज खोला था सबसे पहले उस पर क्या कर देना है, इसको कंट्रोल वी कर देना है। कंट्रोल वी करने से क्या होता है, आपका जो फोटो था वो जो आपका आधार है वो डायरेक्ट वहाँ पे क्या हो जाएगा, पेस्ट हो जाएगा और उसको वहीं पे छोड़ देना है। इतना करने के बाद जो प्रोसेस मैंने इस आधार के साथ, फ्रंट वाले आधार के साथ किया है, इसको मिनिमाइज़ कर देना है और इस वाले को यहाँ मैक्सिमाइज करके इसको अभी वही सेम टू सेम प्रोसेस कर लेना है। पहले कंट्रोल शिफ्ट एल करना है, ऑटोमेटिक लेवल में आ जाता है।
और फिर आपको कंट्रोल एल दबाना है। कंट्रोल एल दबाते ही आपके सामने लेबल्स आ जाता है। ये मैं जूम करके आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे ये जूम करके दिखा दिया। ये यहाँ पे जो पॉइंट दिया रहता है, इस पॉइंट पे ही आपको यहाँ पे देखिए लिख कर आता है सेट वाइट पॉइंट, यानी कि वाइट पॉइंट सेट करने के लिए इस पर क्लिक करना है। और जैसे ही आप कहीं भी डार्क एरिया पे क्लिक करते हैं तो ये क्या करता है, ऑटोमेटिक उस कलर को रिमूव कर देता है। उसके बाद फ्रेंड्स इसको क्या करना है, ओके कर देना है। ओके करने के बाद इसको थोड़ा सा मिनिमाइज कर लेना है और कंट्रोल ए कर लेना है। कंट्रोल ए करने के बाद अब ये नीचे का पोर्शन जो हमारा है वो बहुत छोटा है और ऊपर का पोर्शन क्या है, बड़ा है। तो इसको हम कंट्रोल की के साथ, यानी कि यहाँ पे मूव टूल पे क्लिक कर लेना है पहले, उसके बाद कंट्रोल की दबाए रखना है और अपने लेफ्ट की तरफ ड्रैग करना है और इधर का पोर्शन राइट की तरफ ड्रैग करना है। आपको जब सीधा लगे कि हाँ ये इतने पे ठीक है, एकदम सुटेबल है, तो ओके करके आपको अब इसको थोड़ा सा पतला भी कर लेना है ताकि ये जो पोर्शन है वो थोड़ा सा पतला हो जाए। मैं इसको थोड़ा सा पतला कर लेता हूँ। उसके बाद इसको ओके कर देना है। उसके बाद फ्रेंड्स इसको क्रॉप कर लेना है। क्रॉप करने के लिए साइज वही सेम टू सेम 3.4 इंटू 2.3 और इसको ड्रैग करके क्या कर लेना है, क्रॉप कर लेना है। क्रॉप कर लेने के बाद आपको क्या करना है, एंटर की दबा देना है और अगर ये जो डार्क आपको दिख रहा है इसको हटाना है तो यहाँ पे एम टूल दबाकर उसको आप हटा सकते हैं, डिलीट कर सकते हैं। यहाँ पे फ्रेंड्स हमारा कलर जो है वो दूसरा आ गया, तो मैं यहाँ से क्या कर लेता हूँ, वाइट कलर को सेलेक्ट कर लेता हूँ और यहाँ से डिलीट कर देता हूँ। डिलीट कर लेने के बाद आपको same to same control A और कंट्रोल सी कर लेना है और इसको यहाँ से छोटा करके उसी पेज पर क्या कर लेना है, कंट्रोल वी कर लेना है, यानी कि पेस्ट कर लेना है आपको। उसके बाद इस फ्रेंड इस पेज को क्या कर लेना है, बड़ा कर लेना है कंट्रोल प्लस के द्वारा इस पेज को बड़ा कर लेना है और यहाँ मूव टूल के द्वारा इसको अपने हिसाब से सेट कर लेना है। सेट कर लेने के बाद आपको कंट्रोल ई दबाना है तो ये दोनों क्या हो जाएंगे, आपस में मर्ज हो जाएंगे। अब आप इसको कंट्रोल एम करके आप इसको डार्क और लाइट जो भी चाहें वो आसानी से कर सकते हैं। अगर आपको लाइट चाहिए तो लाइट कर सकते हैं, डार्क चाहिए तो डार्क कर सकते हैं। मैं यहाँ पे थोड़ा सा डार्क कर देता हूँ। तो फ्रेंड्स ये आपका आधार जो है पूरी तरीके से प्रिंट के लिए रेडी हो गया है। अब आप अपने कीबोर्ड से कंट्रोल पी के द्वारा या कंट्रोल अल्ट पी के द्वारा डायरेक्टली क्या कर सकते हैं, इसको प्रीव्यू, प्रीव्यू देख सकते हैं और डायरेक्टली क्या कर सकते हैं, प्रिंट भी कर सकते हैं। यहाँ पर आपको फ्रेंड्स क्या करना है, यहाँ पे स्केल टू फिट जो लिखा हुआ है इस पर आपको क्लिक कर देना है और डायरेक्ट आप प्रिंट पे क्लिक करेंगे और जो भी आपका प्रिंटर लगा होगा यहाँ पे सेलेक्ट करके उसको प्रिंट कर लेना है। या फिर अगर आपको पीडीएफ बनाना है तो यहाँ से माइक्रोसॉफ्ट प्रिंट टू पीडीएफ लिखा हुआ है, यहाँ पर क्लिक करके आप पीडीएफ को बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स मुझे पीडीएफ नहीं बनाना है, ना तो प्रिंट करना है, मैंने तो आपको बताने के लिए आपको ये प्रोसेस फॉलो किया है। और आप भी ऐसे ही प्रोसेस फॉलो करके कोई भी आधार जो भी डॉक्यूमेंट होता है उसका कलर आप सही कर सकते हैं, उसके साइज़ को आप एग्जैक्ट मैच करवा सकते हैं और सारी चीज़ें अपने आप सही कर सकते हैं। और इसमें किसी की दूसरे की मदद नहीं लेनी है, आपको अपने आप से भी ये काम कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो कैसी लगी? अगर अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और साथ ही साथ अगर हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन पर ऑल कर लीजिए ताकि ऐसी वीडियो जब भी हम डालें तो उसकी नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।